हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारा यूट्यूब चैनल Ghar Ki Rasoi and tips and blog में। तो आज हम बहुत ही हेल्दी रेसिपी लेकर आ गए हैं फ्रेंड, बिहारी स्टाइल गीला साग बनाने का तरीका सरसों और बथुआ से बनाकर तैयार करेंगे ये साग को। तो वीडियो शुरू करने से पहले एक रिक्वेस्ट है फ्रेंड, प्लीज़ वीडियो को फुल वॉच करें, एकदम छोटा सा वीडियो है। अगर वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और प्यारा सा कमेंट करना ना भूलें। अगर चैनल में नए आते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि कोई भी नया वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड वीडियो स्टार्ट करते हैं। सरसों और बथुआ का गीला साग बनाने के लिए हम सरसों और बथुए के साग को अच्छी तरह से धोकर काटकर नमक डालकर दो तीन सीटी आने तक अच्छी तरह से पका लिए हैं। उसके बाद ठंडा होने के बाद इस तरीके से मैश कर लेंगे साग को। आप देख सकते हैं एकदम आसानी से मैश हो जाता है फ्रेंड। तो इसको चलाते हुए इस तरीके से अलटते पलटते हुए दाल घुटने वाला की सहायता से घूटते जाना है, एकदम आसानी से मैश हो जाता है। पंजाबी लोग सरसों का साग बनाता है तो उसमें मक्के के आटा का आलन डालता है फ्रेंड। हम इसमें आलन का यूज नहीं करेंगे, एकदम घर के सामानों से हम बनाकर तैयार करेंगे। तो अच्छी तरह से घूट गया है साग। तो अब हम इसमें साग को गीला बनाने के लिए हम माड़ का इस्तेमाल करेंगे। चावल पतीले में बनाने के बाद जो पानी निकलता है उसका यूज करेंगे। एकदम टेस्टी साग बनता है फ्रेंड और हेल्दी भी होता है। तो थोड़ा-थोड़ा माड़ डालेंगे और इस तरीके से मिलाते जाएंगे। आप देख सकते हैं इसमें हम पानी का यूज नहीं कर रहे हैं, माड़ का। तो थोड़ा-थोड़ा डालेंगे और मिलाते जाएंगे। हम गैस को ऑन ही रखे हैं, इस तरीके से मिलाते जाएंगे। आप देख सकते हैं आपको जितना गाढ़ा साग चाहिए उस हिसाब से आप माड़ डाल सकते हैं। अभी थोड़ा उबलने के बाद गाढ़ा भी हो जाता है तो इसलिए थोड़ा सा और माड़ डाल दिए हैं। तो अच्छी तरह से मिला देंगे फ्रेंड। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा साग दिख रहा है, एकदम गीला साग। तो इसमें और हम थोड़ा सा माड़ डाल देते हैं, थोड़ा थोड़ा डालते हैं और मिलाते जाते हैं। तो अब अच्छी तरह से साग को मिला लिए हैं, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें माड़ का इस्तेमाल नहीं करेंगे, तो इसमें एक उबाल आने देंगे। साग में उबाल आ गया है तो इसको और भी टेस्टी चटपटी बनाने के लिए हम इसमें दो चम्मच धनिया का चटनी डालेंगे। इससे एकदम चटपटा हमारे साग लगेंगे फ्रेंड। तो इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे। आप देख सकते हैं साग में उबाल आ गया है।
तो अब हम इसमें तड़का लगाएँगे फ्रेंड। तो इधर कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दिए हैं। कढ़ाई में वन टेबल स्पून सरसों तेल डालेंगे, इससे अच्छे टेस्ट आते हैं साग में। तो तेल को अच्छी तरह से गर्म होने देंगे। तेल अच्छी तरह से गर्म हो गया है फ्रेंड, आप देख सकते हैं धुआँ आ रहा है। तो एक चम्मच लहसुन कूटा हुआ डालेंगे, एक चम्मच अदरक कूटा हुआ डालेंगे, एक चम्मच हरी मिर्ची को भी डालेंगे कूट कर। अब हम इसमें चार पांच लाल मिर्ची डालेंगे। सबको चलाते हुए अच्छी तरह से पकाएंगे दो तीन मिनट तक, एकदम गोल्डन ब्राउन होने तक सभी को चलाते हुए पकाएंगे, तभी हमारे साग में अच्छे टेस्ट आएंगे। तो इस तरीके से चलाते रहना है फ्रेंड, आप देख सकते हैं। लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची सब अच्छी तरह से पक गया है, गोल्डन ब्राउन हो गया था। अब हम इसमें साग को डाल देंगे फ्रेंड, आप देख सकते हैं हम साग को डाल दिए हैं। तो अच्छी तरह से मिला लेंगे, ढक कर एक उबाल आने तक पकाएंगे साग को। ढक्कन हटाकर नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। ध्यान रहे फ्रेंड कि नमक हम उबालते समय भी डाले थे, इसलिए उस हिसाब से डालना है जितना इसमें नमक चाहिए। तो अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो आप देख सकते हैं एकदम स्वादिष्ट हेल्दी साग तैयार है चावल के साथ सर्व करने के लिए। तो चलिए फ्रेंड गर्मा गर्म साग सर्व कर लेते हैं। वाह, आप देख सकते हैं कितना डिलीशियस दिख रहा है, बिना कोई आलन का एकदम गाढ़ा गीला साग, हेल्दी टेस्टी। उम्मीद करेंगे फ्रेंड कि आपको ये रेसिपी पसंद आया होगा। Thanks for watching. मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।